नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GkQuizYRonak में। दोस्तों इस वीडियो में अपन राजस्थान के प्रमुख साहित्य एवं उनके लेखकों को बिल्कुल शानदार ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे तथा साथ में उनकी संपूर्ण जानकारी भी अपन इस वीडियो के अंदर देखेंगे। ये इस टॉपिक का पार्ट फर्स्ट है। तो आइए दोस्तों बिना देरी करे वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले अपन राजस्थान के साहित्य से रिलेटेड महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। राजस्थान साहित्य का स्वर्ण युग कब से कब तक कहलाता है? तो राजस्थान साहित्य का स्वर्ण युग 1650 से 1850 तक का समय कहलाता है। राजस्थान साहित्य दो पदों में रचे गए, एक तो गद्य में रचे गए और एक पद्य भाषा में रचे गए हैं। मुख्यतः राजस्थानी साहित्य को पांच भागों में बांटा गया है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम के अंदर पूछा भी गया है कि राजस्थान साहित्य को कितने भागों में बांटा गया है, तो पांच भागों में बांटा गया है। एक तो चारण साहित्य, जैन साहित्य, ब्राह्मण साहित्य, संत साहित्य और लोक साहित्य। ये आपको चार ऑप्शन में देकर पूछा जा सकता है कि निम्न में से किस साहित्य राजस्थान के साहित्यों का भाग नहीं है, तो आपको पांचों के पांचों ध्यान होना चाहिए कि चारण साहित्य में लिखे गए, जैन साहित्य में लिखे गए, ब्राह्मण साहित्य में लिखे गए, संत साहित्य में और लोक साहित्य में लिखे गए। और राजस्थान का बीरबल किसे कहा जाता है? राजस्थान का बीरबल बांकीदास को कहा जाता है। अब सबसे पहले अपन देखते हैं राजस्थानी भाषा साहित्य की प्रमुख विधाएं। जैसे कि आपको साहित्य पढ़ोगे उनके अंदर लास्ट में आएगा नाम आएगा, तो आपको पता होना चाहिए भाई इस साहित्य के अंदर क्या चीज होगी। तो राजस्थानी भाषा साहित्य की प्रमुख विधाएं अपन देखते हैं। जैसे कि वंशावली क्या होती है, इसके अंदर राजवंशों का विस्तृत वर्णन होता है। वंशावली में क्या होता है, इसमें राजवंशों का विस्तृत वर्णन होता है। वचनिका, वचनिका क्या होती है, ये गद्य व पद्य का मिश्रित रूप होता है। तो पूछा जा सकता है कि गद्य व पद्य का मिश्रित रूप क्या होता है, तो वचनिका गद्य व पद्य का मिश्रित रूप होता है। ख्यात क्या होता है, ये राजाओं की मान मर्यादाओं व उनके वंशजों से संबंधित होती है। तो ये राजाओं की मान मर्यादाओं व उनके वंशों से संबंधित होती है ख्यात। बात, कथा या कहानी क्या होती है, ये प्रेरणास्पद लोक कथाओं का लिखित रूप होता है, उसको क्या कहते हैं, बात, कथा या कहानी कहा जाता है। विगत क्या होता है, विगत होता है ये इतिहास परक होता है, मतलब इतिहास पे लिखित होता है, उसको कहते हैं विगत कहा जाता है। वेली, वेली क्या होता है, ऐसा ग्रंथ जिसमें राजा की वीरता व उदारता का वर्णन होता है, उसको क्या कहते हैं, वेली कहते हैं। जैसे वेली किशन रुक्मणी दी अपन पढ़ेंगे, तो ये ऐसा ग्रंथ होता है जिसमें राजा की वीरता व उदारता का वर्णन होता है। रासो क्या होता है, शासक की वीरता व अभियानों का वर्णन किसमें होता है, रासो के अंदर होता है। शासक की वीरता व अभियानों का वर्णन किसमें होता है, रासो के अंदर होता है। प्रकाश, प्रकाश क्या होता है, किसी व्यक्ति की विशेष उपलब्धियों पर प्रकाश डालना क्या होता है, प्रकाश होता है। किसी व्यक्ति की विशेष उपलब्धियों पर लिखना, लिखा गया ग्रंथ या फिर उसकी विशेष उपलब्धियों पर लिखना क्या कहलाता है, प्रकाश कहलाता है। मरसिया क्या होता है, शोक व मृत्यु के बाद लिखा गया ग्रंथ मरसिया होता है। मतलब कि किसी व्यक्ति की शोक व मृत्यु के बाद लिखा गया ग्रंथ क्या होता है, मरसिया कहलाता है।
दवावते, ये एग्जाम के अंदर पूछा गया कि दवावते, तो अरबी फारसी राजस्थानी दोहे क्या कहलाते हैं? दवावते कहलाते हैं। आपको ध्यान रखना मोस्ट इंपोर्टेंट है कि अरबी फारसी राजस्थानी दोहे क्या कहलाते हैं? दवावते कहलाते हैं। छावली क्या होता है? डूंगर जी व जवाहर जी के गीतों को क्या कहा जाता है? छावली कहा जाता है। ये आपको ध्यान रखना, ये राजस्थानी भाषा साहित्य की प्रमुख क्या थी विधा है जो मैंने आपको बता दी। अभी ये साहित्य के नामों के अंदर आएगी तो आपको ध्यान होना चाहिए। अब राजस्थानी भाषा में साहित्य, राजस्थानी साहित्य भाषा में राजस्थानी भाषा के दो रूप है, मतलब कि साहित्य भाषा में राजस्थानी भाषा के दो रूप है, तो एक है डिंगल और एक है पिंगल। सबसे पहले अपन डिंगल के बारे में जानते हैं। डिंगल इसको क्या कहते हैं? पश्चिमी राजस्थानी को क्या कहते हैं? डिंगल कहते हैं। ये मारवाड़ी का मिश्रित रूप होता है। मारवाड़ी का मिश्रित भाषा क्या होती है? डिंगल होती है। देखो मारवाड़ी के अंदर भी क्या आ रहा है? डी आ रहा है, तो मारवाड़ी के अंदर क्या आ रहा है? डी आ रहा है। डी से आप समझ जाना कि डिंगल क्या होती है, मारवाड़ी भाषा का क्या होता है? मिश्रित भाषा है। इसकी उत्पत्ति गुजरी उपवंश से हुई है। किससे हुई है? गुजरी उपवंश से इसकी उत्पत्ति हुई है। राजस्थान में सर्वाधिक साहित्य इसी भाषा में लिखे गए। किसमें? डिंगल भाषा में लिखे गए। राजस्थान में सर्वाधिक साहित्य है। डिंगल भाषा का सर्वप्रथम प्रयोग 1550 ईस्वी में कुशल नाभ ने अपने ग्रंथ पिंगल शिरोमणि में किया था। मोस्ट इंपोर्टेंट है कि डिंगल भाषा का सर्वप्रथम प्रयोग 1550 ईस्वी में कुशल नाभ ने अपने ग्रंथ पिंगल शिरोमणि में किया। तो ऐसे ध्यान रखना, डिंगल का सर्वप्रथम वर्णन किसमें? पिंगल में। ये इस तरीके से ध्यान रखना। तो पिंगल शिरोमणि ग्रंथ में ही कुशल नाभ ने सर्वप्रथम डिंगल भाषा का प्रयोग किया था। डिंगल शब्दकोश मोस्ट इंपोर्टेंट, डिंगल शब्दकोश किसने लिखा? तो रामकरण आसोपा ने लिखा। पंडित रामकरण आसोपा ने क्या लिखा है? डिंगल शब्दकोश लिखा है। इसमें इन्होंने मारवाड़ राज्य के शासकों के साथ ही राजस्थान के जागीरदारों और सामंतों का इतिहास लिखा है। तो इसमें मारवाड़ शासकों के साथ इन्होंने जागीरदारों और सामंतों का इतिहास भी किसमें लिखा है? डिंगल शब्दकोश में लिखा है। डिंगल हो गया। अब अपन पढ़ते हैं पिंगल। पिंगल पूर्वी राजस्थानी भाषा को कहते हैं पिंगल। तो इसमें भी पा रहा है तो इस तरह ध्यान रखना, पूर्वी राजस्थानी भाषा को कहते हैं पिंगल कहते हैं। ये ब्रज भाषा का मिश्रित रूप है। जैसे कि राजस्थान के अंदर यह वाला क्षेत्र ब्रज क्षेत्र कहलाता है, इसलिए ये ब्रज भाषा का मिश्रित रूप है। इसकी उत्पत्ति शौरसेन उपभ्रंश से हुई। उसकी तो गुजरी उपभ्रंश से हुई है, इसकी किससे हुई है? शौरसेनी उपभ्रंश से इसकी उत्पत्ति हुई है। राजस्थानी शब्दकोश, डिंगल शब्दकोश तो किसने लिखा? पंडित रामकरण आसोपा ने लिखा है। और राजस्थानी शब्दकोश किसने लिखा है? सीताराम लालस ने। तो आप ऐसे ध्यान रख सकते हो कि राजस्थानी शब्दकोश में क्या लिखा? सीताराम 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 सीताराम। तो राजस्थानी शब्दकोश किसने लिखा है? सीताराम लालस ने लिखा है। एनसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका में सीताराम लालस को राजस्थानी भाषा की क्या कहा गया है? मशाल कहा गया है। यह मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका में सीताराम लालस को राजस्थानी भाषा की मसाल कहा गया है। ये आपको ध्यान रखना है। अब सबसे पहले अपन जो साहित्य पढ़ेंगे ना, इनको बिल्कुल अलग तरीके से पढ़ेंगे, बिल्कुल कि अपन पहले सारे रासो साहित्य पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट होता है रासो, उसके बाद ख्यात पढ़ लेंगे, फिर अपन ना मिश्रित रूप से राजस्थानी साहित्य पढ़ेंगे। तो राजस्थान के प्रमुख रासो साहित्य पढ़ते हैं। सबसे पहले रासो साहित्य अपना पृथ्वीराज रासो, जिसके लेखक कौन है? चंदवरदाई। मैं आपको ट्रिक बताऊंगा, उसके बाद उसकी पूरी डिटेल्स अपन याद करेंगे। तो पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है? चंदवरदाई है। देखो पृथ्वी पर रहने वाले पृथ्वीराज रासो से अपन ने क्या निकाला, पृथ्वी पर रहने वाले चांद पर जाना चाहते हैं और चांद पर गए भी है, तो पृथ्वी पर रहने वाले चांद पर जाना चाहते हैं। इस तरीके से वैसे तो ये फेमस ग्रंथ सबको पता होगा, पृथ्वीराज रासो चंदवरदाई ने लिखा है। तो इस तरीके से भी याद रख सकते हो आपकी पृथ्वी पर रहने वाले चांद पर जाना चाहते हैं। तो पृथ्वी से क्या हो जाएगा? पृथ्वीराज रासो, और चांद से क्या हो जाएगा? चंदवरदाई ने इसको लिखा है। इसके लेखक कौन है? चंदवरदाई, जिनको पृथ्वी भट्ट के नाम से भी जाना जाता है। इनका जन्म कहाँ हुआ था? लाहौर के अंदर हुआ था चंदवरदाई का जन्म। इस ग्रंथ को पूरा किसने करा है? जलहन ने करा। ये कौन थे? चंदवरदाई के पुत्र थे। अब अपनी ट्रिक के अंदर था पृथ्वी पर रहने वाले चांद पर जाना चाहते हैं, तो पृथ्वी से हो जाएगा पृथ्वीराज रासो, चांद से चंदवरदाई ने तो शुरू करा, जाना से क्या हो जाएगा? जलहन। जलहन ने क्या करा, इसको पूरा किया है। इस ग्रंथ को पूरा किसने किया? जलहन ने किया। ये कौन थे? ये चंदवरदाई के पुत्र थे। इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। इसकी भाषा क्या है? पिंगल और डिंगल दोनों शैलियों में लिखा गया है ये ग्रंथ। मोस्ट इंपोर्टेंट, पिंगल और डिंगल दोनों शैलियों में पृथ्वीराज रासो लिखा गया है। ये ग्रंथ हिंदी महाकाव्य का पहला ग्रंथ कहलाता है। इसमें कुल सर्ग कितने हैं? इसमें कुल चौंसठ सर्ग है, जिसमें कुल एक, एक लाख छंद है। तो इसमें कुल चौंसठ छंद है, जिनमें कुल एक लाख छंद रहे। इस ग्रंथ में तात्कालीन समय की सामाजिक व आर्थिक स्थिति की जानकारी मिलती है, आपको ध्यान रखना है। तो पृथ्वीराज रासो से अपन कैसे याद रखा, पृथ्वी पर रहने वाले चांद पर जाना चाहते हैं, तो पृथ्वी से क्या हो जाएगा? पृथ्वीराज रासो, चांद से हो जाएगा चंद्रवर्धन ने लिखा, और जाना से क्या हो जाएगा? जलहन। जलहन ने इसको पूरा किया, जो कि चंद्रवर्धन के क्या थे? पुत्र थे। नेक्स्ट अपना बीसलदेव रासो। बीसलदेव रासो के लेखक कौन है? नर, नलपति नाले। नरपति नाले इसके क्या है? लेखक है। तो मानो बीसलदेव से अपन ने लिया एक लड़की है जिसके कितने पति? बीस पति। बस आपको ऐसे ध्यान रखना है कि एक लड़की है जिसके कितने पति? बीस। तो एक लड़की के बीस पति, बस आपको ऐसे ध्यान रखना है। बीस से क्या हो जाएगा? बीसलदेव रासो, पति से हो जाएगा नलपति नाले। नरपति नाले ने इसको लिखा है। तो एक लड़की के बीस पति, आपको ये ट्रिक याद रखनी है कि एक लड़की के बीस पति, तो बीस से क्या हो जाएगा? बीसलदेव रासो, और पति से हो जाएगा नरपति नाले ने इसको लिखा है। इस ग्रंथ में बीसलदेव चौहान, जिसको क्या कहते हैं, यही है बीसलदेव चौहान जिनको विग्रहराज चतुर्थ के नाम से जाना जाता है। इस ग्रंथ में विग्रहराज चतुर्थ या फिर बीसलदेव चौहान वे मालवा के राजा, मालवा के राजा भोज परमार की पुत्री राजमती के प्रेम की कहानी का वर्णन है। तो आपको डायरेक्ट ये चीज देकर ये पूछा जा सकता है कि इस चीज का वर्णन किसके अंदर है, कि इस ग्रंथ में विग्रहराज चतुर्थ, किस ग्रंथ में विग्रहराज चतुर्थ व मालवा के राजा भोज परमार की पुत्री राजमती के प्रेम का वर्णन है, तो किसके अंदर है प्रेम कहानी का वर्णन, किसमें? बीसलदेव रासो के अंदर, जो किसने लिखा है? नरपति नालहे ने लिखा है, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट अपना खुमान रासो। खुमान रासो के लेखक है दलपत विजय। कौन है? दलपत विजय इसके लेखक है। देखो खुमान, खुमान को आप लोग खुमार, आजकल क्या हर किसी पे खुमार छाया है, किसका दिल लगाने का खुमार छाया हुआ है कि हर कोई चाहता है कि मैं भी दिल लगाऊं। तो आपको ऐसे ही ध्यान रखना है कि आजकल खुमार छाया हुआ है दिल लगाने का, तो आजकल हर किसी पे खुमार छाया हुआ है कि मैं भी दिल लगाऊं, मैं भी दिल लगाऊं। देखो खुमार से क्या हो जाएगा, खुमार से क्या हो जाएगा? खुमान रासो। खुमार से क्या हो जाएगा? खुमान रासो। और दिल से हो जाएगा दलपत विजय। दिल आ रहा ना इसमें दलपत में, तो खुमान से हो जाएगा खुमान रासो और दिल से हो जाएगा दलपत विजय। तो आजकल खुमार छाया हुआ है दिल लगाने का सबके ऊपर, तो खुमार से खुमान रासो और दिल से हो जाएगा दलपत विजय। इसके क्या है? लेखक है। इसकी भाषा क्या है? पिंगल भाषा में ये ग्रंथ लिखा गया है। इस ग्रंथ में हल्दी घाटी के युद्ध के समय महाराणा प्रताप व उनके भाई शक्ति सिंह के मिलन का वर्णन है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई किस ग्रंथ में हल्दी घाटी के युद्ध के समय महाराणा प्रताप व उनके भाई शक्ति सिंह के मिलन का वर्णन है। शक्ति से सिंह से रिलेटेड दो ही ग्रंथ आते हैं, एक तो खुमान रासो आएगा जिसके अंदर इनके मिलन का वर्णन है, और एक आगे एक और रास आए, संगत रासो आएगा जिसके अंदर क्या होता है, शक्ति सिंह के वंशजों का वर्णन मिलता है। तो ये आपको दोनों ध्यान रखना है, मैं आपको दोनों बता दूंगा ट्रिक से। तो खुमान रासो से ध्यान रखना आपको, खुमान छाया हुआ आजकल सब पे दिल लगाने का, तो दलपत विजय ने इसको लिखा है, ये पिंगल भाषा में लिखा गया है। इस, इस ग्रंथ में हल्दी घाटी के युद्ध के समय महाराणा प्रताप व उनके भाई शक्ति सिंह के मिलन का वर्णन है। शक्ति सिंह कौन थे? ये सज्जो भाई के पुत्र थे। किसके? सज्जो भाई के पुत्र थे। क्याम रासो क्या है? क्याम रासो कवि जान ने लिखा है, जिनको नियामत खां भी कहा जाता है। क्याम रासो मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्याम रासो के लेखक कौन है? कवि जान, जिनको नियामत खां के नाम से भी जाना जाता है। मानो आपकी गर्लफ्रेंड है, आपकी गर्लफ्रेंड आपसे दो तीन दिन से बात नहीं कर रही, तो आपने उसको क्या बोला, क्या हुआ जान बताओ तो सही, मेरे को बताओ तो सही, जब तो मेरे को पता चलेगा। तो आपने क्या बोला उसको, क्या हुआ जान बताओ, बताओ तो सही मेरे को, जब तो पता चलेगा। ये अपनी ट्रिक है, बिल्कुल शानदार ट्रिक बनी, आपको सारी नेचुरल ट्रिक मिलेगी, आप एक बार पढ़ लोगे तो आपको कभी नहीं बोलोगे। तो जैसे आप क्याम खान रासो देखोगे तो आप क्या देखोगे, तो आपने बोला था आपकी गर्लफ्रेंड से पूछा क्या हुआ जान, तो ठीक है, तो यही अपना क्या हुआ जान, क्या से क्या हो जाएगा क्याम खान रासो, और जान से हो जाएगा कवि जान ने इसको लिखा है, जिनको नियामत खान के नाम से जाना जाता है। इस ग्रंथ में चौहानों को वत्स गोत्रीय बताया गया है, जैसे कि बिजोलिया शिलालेख के अंदर बताया गया है कि चौहानों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण बताया गया है, वैसे ही इस ग्रंथ में चौहानों को वत्स गोत्रीय बताया गया है। तो एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि किस ग्रंथ में बिजोलिया शिलालेख के अलावा चौहानों को वत्स गोत्रीय बताया गया है, तो किसमें, क्याम खां रासो के अंदर बताया गया है। इस ग्रंथ के अनुसार दिल्ली के सुल्तान फिरोज शाह तुगलक ने करमचंद्र को मुसलमान बनाया तथा उसके वंशज क्याम खां मुसलमान कहलाए। तो इस ग्रंथ के अनुसार दिल्ली के जो सुल्तान था फिरोज शाह तुगलक ने करमचंद को क्या बनाया था, मुसलमान बनाया था तथा उसके वंशज क्या कहलाए, क्याम खां मुसलमान कहलाए। नेक्स्ट अपना प्रताप रासो। प्रताप रासो के लेखक है जाजक जीवन। कौन है? जाजक जीवन। अब महाराणा प्रताप, अपन प्रताप रासो को कैसे याद रखेंगे? महाराणा प्रताप से। अब महाराणा प्रताप का जीवन बहुत ज्यादा क्या था, खतरनाक था, बहुत ज्यादा खतरनाक था। जंगलों में गए, अकबर से लड़ाई करी, मतलब कि कभी भी उसके अधीनता स्वीकार नहीं की। तो महाराणा प्रताप का जीवन कैसा था, बहुत ज्यादा खतरनाक था। इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। तो प्रताप से क्या हो जाएगा, प्रताप रासो, और जीवन से हो जाएगा जाजक जीवन। जाजक जीवन ने क्या करा, इस ग्रंथ की रचना करी। एग्जाम के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है कि प्रताप रासो के लेखक कौन है, तो जाजक जीवन है। तो प्रताप से याद रखना, प्रताप का जीवन क्या था, बहुत ज्यादा खतरनाक था। तो प्रताप से हो जाएगा प्रताप रासो और जीवन से हो जाएगा जाजक जीवन ने इसकी रचना करी है।
नेक्स्ट है अपना मानचरित रासो, जिसके लेखक है कवि नरोत्तम। कौन है मानचरित रासो के लेखक? कवि नरोत्तम। अब देखो आपको पता है दुनिया में सबसे खतरनाक चरित्र, सबसे अच्छा चरित्र किसका होता है? माँ का होता है। तो माँ का चरित्र सबसे उत्तम होता है। किसका होता है? माँ का चरित्र सबसे उत्तम होता है। बस आपको इतनी ट्रिक ध्यान रखनी है कि माँ का चरित्र सबसे उत्तम होता है। देखो माँ से हो जाएगा मानचरित्र और चरित्र से हो जाएगा मानचरित्र। देखो माँ का चरित्र से ध्यान रखना है आपको मानचरित्र रासो, उस उत्तम से हो जाएगा कवि नरोत्तम। नरोत्तम में आ रहा है ना उत्तम, तो मानचरित्र रासो के लेखक कौन है? कवि नरोत्तम। तो माँ का चरित्र सबसे उत्तम होता है। तो माँ का चरित्र से मानचरित्र रासो और उत्तम से हो जाएगा कवि नरोत्तम ने इस ग्रंथ की रचना करी है। इसमें आमेर के राजा मानसिंह व हल्दीघाटी के युद्ध का वर्णन है। इसमें आमेर के राजा मानसिंह, तो वैसे आ रहा मान, तो मानसिंह का वर्णन है, वो हल्दीघाटी के युद्ध का वर्णन है। इस ग्रंथ में मानसिंह, महाराणा प्रताप व अकबर के आपसी संबंधों का वर्णन भी है। इस ग्रंथ के अनुसार महाराणा प्रताप ने जालोर पर, मोस्ट इंपोर्टेंट है कि किस ग्रंथ के अनुसार कि महाराणा प्रताप ने जालोर पर आक्रमण किया जो हल्दीघाटी के युद्ध का मुख्य कारण था। इसी ग्रंथ में यह बताया गया है कि महाराणा प्रताप ने जालोर दुर्ग पर आक्रमण किया था, ये हल्दीघाटी के युद्ध का क्या था, मुख्य कारण था। ये किसमें बताया गया? मानचरित रासो के अंदर ये बात बताई गई है। नेक्स्ट है अपना रतन रासो। रतन रासो के लेखक कौन है? कुंभकर्ण। रतन रासो के लेखक कौन है? कुंभकर्ण। अब देखो आपको पता ही होगा, रामायण तो आपने देखी होगी, रामायण के अंदर क्या था, क्या कुंभकर्ण था। अब कुंभकर्ण को एक रतन प्राप्त था, वो छह महीने सोता था और छह महीने जागता था। तो बस यही अपनी ट्रिक है कि कुंभकर्ण को एक रतन प्राप्त था कि वो छह महीने सोता था और छह महीने जागता था। अपना ग्रंथ कौन सा है? रतन रासो, जिसके लेखक है कुंभकर्ण। तो अपने आप इसको किससे रिलेट करा है? कुंभकर्ण से रिलेट करा है कि कुंभकर्ण को एक रतन प्राप्त था कि वो छह महीने सोता था और छह महीने जागता था। पता आप इसको भूलोगे? कभी नहीं भूलोगे। तो कुंभकर्ण से हो जाएगा कुंभकर्ण और रतन से हो जाएगा रतन रासो। तो रतन रासो के लेखक कौन है? कुंभकर्ण है, ये आपको ध्यान रखना है। इस ग्रंथ में जोधपुर व जालोर वंश के इतिहास का वर्णन मिलता है। इस ग्रंथ में जहांगीर के विरुद्ध खुर्रम शाहजहां का विद्रोह व मुगलों का बुरहानपुरा घेरा व दौलत बाग घेरा व धर्मत के युद्ध आदि का विस्तृत वर्णन मिलता है। किसके अंदर मिलता है ये आपको ध्यान रखना, रतन रासो के अंदर मिलता है। तो सीधा का सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जहांगीर के विरुद्ध खुर्रम शाहजहां का विद्रोह का वर्णन किसके अंदर मिलता है, तो ये आपको ध्यान रखना रतन रासो के अंदर मिलता है। और रतन किसको प्राप्त है? कुंभकर्ण को प्राप्त है, जिसके लेखकों ने कुंभकर्ण। मुगलों का बुरहानपुर घेरा, दौलत बाग घेरा व धर्मत का युग सोलह सौ अट्ठावन का वर्णन भी इसी ग्रंथ के अंदर मिलता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट पूछा जा सकता है कि धर्मत के युद्ध का वर्णन किस रासो के अंदर है, तो वो किसके अंदर है? रतन रासो के अंदर है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है अपना जवान रासो। जवान रासो का लेखक कौन है? सीताराम रतनू। कौन है? सीताराम रतनू इसके क्या है? लेखक है। देखो आपको पता ही होगा जब सीताराम, भगवान सीता और राम क्या थे, जवान थे, तभी उनको क्या मिला था? वनवास मिला था। यही आपको ध्यान रखना। सारी की सारी चीजें आपको मैं नेचुरल पढ़ाऊंगा, आपको ऐसी कोई भी ट्रिक नहीं पढ़ाऊंगा जो आपको रटनी पड़े। तो सीताराम लाल, जैसे आप जवान रासो देखोगे तो आपको ध्यान आना चाहिए भाई जवानी के अंदर किसको वनवास मिला था? सीता और राम को क्या मिला था? वनवास मिला। तो सीताराम जब जवान थे तब उनको क्या मिला था? वनवास मिला था। तो सीताराम से क्या हो जाएगा? सीताराम रतनू, और जवान से हो जाएगा जवान रासो के क्या है ये लेखक है। नेक्स्ट है अपने हमीर रासो। मोस्ट इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ मैं, हमीर रासो। बहुत सारे बच्चों को इसके अंदर कंफ्यूज होता है कि भाई हमीर रासो के लेखक कौन है। तो मैं आपको बता दूं हमीर रासो क्या है, तीन ग्रंथ है। कितने ग्रंथ है? तीन है। तो हमीर रासो के नाम से तीन लोगों ने क्या लिखा, ग्रंथ लिखा। सेम नाम से तीन लोगों ने ग्रंथ लिखा है। सबसे पहले हमीर रासो लिखा किसने? शारंगधर ने लिखा। किसने लिखा? शारंगधर ने। फिर हमीर रासो लिखा जोधराज ने, और नवीनतम हमीर रासो किसने लिखा? कवि महेश ने लिखा। ये आपको ध्यान रखना है। अब आपसे ये जो जोधराज वाला पूछा जाएगा ना, ये स्पेशली एक, एक क्वेश्चन देकर पूछा जाएगा कि भाई जो इस हमीर रासो का वर्णन किसने करा है, तो वो जोधराज ने लिखा है। तो मैं आपको तीनों के तीनों डिटेल में बता दूं, इनके बारे में मैंने बहुत डिटेल स्टडी करी, उसके बाद मैंने इनको निकाला है कि भाई हमीर रासो के लेखक है शारंगधर। कोई किताब शारंगधर लिखती है, कोई जोधराज लिखती है, कोई कवि महेश लिखती है। ये तीनों ना अलग अलग ग्रंथ है जो एक ही नाम से लिखे गए। सबसे पहला जो हमीर रासो लिखा ये शारंगधर ने लिखा, फिर हमीर रासो किसने लिखा? जोधराज ने लिखा, फिर हमीर रासो किसने लिखा? कवि महेश ने लिखा है। तो अपन तीनों याद कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। हमें रास जोधा का महान रंग, आपको बस एक ही ट्रिक याद रखनी है कि हमें किसका रास है, हमें रास है जोधा का महान जो रंग है ना वो हमें रास है। ये अपनी ट्रिक है, हमें रास जोधा का महान रस रंग। तो हमें रास से हो जाएगा हमीर रासो, हमें रास से क्या हो जाएगा? हमीर रासो। तो जोधा से हो जाएगा जोधराज ने एक बार लिखा, महान से क्या हो जाएगा? कवि महेश ने लिखा, रंग से हो जाएगा शारंगधर, तो शारंगधर ने लिखा। इन तीनों क्या लिखा है? हमीर रासो नामक ग्रंथ लिखा, जो तीनों अलग अलग ग्रंथ हैं। इन तीनों ग्रंथों में हमीर देव व अलाउद्दीन खिलजी के मध्य युद्ध का वर्णन मिलता है। इन तीनों ग्रंथों में हमीर देव व अलाउद्दीन खिलजी के मध्य हुए युद्ध का वर्णन मिलता है। अब जैसे कि सबसे आपसे ये पूछा हमीर रासो, अब तीनों ऑप्शन में आएगा, तीनों ऑप्शन में वो दे नहीं सका, अगर देगा तो वो क्वेश्चन डिलीट होगा। आपको दो ऑप्शन में दे सकता है शारंगधर और जोधराज। अब हमीर रासो के बारे में आपसे पूछना तो आपको लगाना शारंगधर, लेकिन अगर वो आपसे इस तरह पूछे कि इस तरीके से मैं आपको बताता हूँ जोधराज, ये नीमराणा अलवर के शासक चंद्रभानु राजकवि के राजकवि थे। मतलब कि ये जो जोधराज थे ये नीमराणा अलवर के शासक चंद्रभानु के राजकवि थे। ये एग्जाम के अंदर पूछा भी गया है कि जोधराज किसके राजकवि थे, तो अलवर के शासक चंद्रभानु के राजकवि थे। इन चंद्रभानु के कहने पर ही जोधराज ने हमीर रासो की रचना की, जिसमें चौहान शासक हमीरदेव चौहान व अलाउद्दीन खिलजी के के संघर्ष की जानकारी मिलती है। तो अब आपसे ये क्वेश्चन इस तरीके पूछेगा कि भाई अलवर के शासक चंद्रभानु के कहने पर हम्मीर रासो ग्रंथ की रचना किसने करी थी, तो जोधराज ने करी थी, ये आपको ध्यान रखना। और हम्मीर रासो ग्रंथ किसने लिखा? शारंगधर ने। और नवीनतम हम्मीर रासो किसने लिखा? कवि महेश ने लिखा है। तो आपको ये तीनों ध्यान रखना है। सबसे पहले शारंगधर ने ही लिखा था हम्मीर रासो, और अलवर के शासक चंद्रभानु के कहने पर हम्मीर रासो लिखा जोधराज ने, और ना हम्मीर रासो नवीनतम किसने लिखा? कवि महेश ने लिखा। ये आपको ध्यान रखना। आप तीनों के तीनों क्वेश्चन मैंने आपको, आपको क्लियर कर दिए हैं। नेक्स्ट अपना राणा रासो, कौन है राणा रासो के लेखक है? दयालदास, दयाल दास। अब आपको पता होगा कि भाई राणा कौन लगाते थे? राणा मेवाड़ के राजा ही लगाते थे, और मेवाड़ के जो राणा थे वो बहुत कहते थे दयालु थे, ये आपको पता ही होगा, आपने हिस्ट्री पढ़ी होगी। तो मेवाड़ के राणा क्या थे? बहुत दयालु थे, बस आपको इतना ही ध्यान रखना है। तो राणा रासो के लेखक कौन है? दयाल दास। तो राणा कहाँ लगाते थे? मेवाड़ के राजा लगाते थे राणा, और राव कहाँ के लगाते? मारवाड़ के लगाते थे। तो मेवाड़ के राणा बहुत कहते दयालु थे, तो राणा से हो जाएगा राण रासो और दयालु से हो जाएगा दयालदास ने इस ग्रंथ की क्या करी है? रचना करी है।
और इस ग्रंथ में मुगल मेवाड़ संघर्ष की जानकारी मिलती है। इस ग्रंथ में मुगल मेवाड़ संघर्ष की जानकारी मिलती है। नेक्स्ट है अपना लक्ष्मणगढ़ रासो, जिसके लेखक है कुशहाल। कौन है? कुशाल है। तो लक्ष्मणगढ़ रासो के लेखक कौन है? कुशाल है। अब देखो लक्ष्मण के अंदर क्या आ रहा है? लक्ष्मण। और लक्ष्मण किसके भाई थे? राम के भाई थे। और उनका जीवन इतना खुशहाल था, तो लक्ष्मण का जीवन बहुत खुशहाल था क्योंकि उनके, उनको क्या मिला था? राम जैसा भाई मिला था। तो लक्ष्मण का भाई कौन थे? राम थे। और लक्ष्मण का जीवन बिल्कुल खुशहाल था। क्यों खुशहाल था? क्योंकि उनको राम जैसे भाई मिले थे। तो लक्ष्मण का जीवन बहुत खुशहाल था क्योंकि उनको राम जैसा भाई मिला था, भाई मिला। तो लक्ष्मण से हो जाएगा लक्ष्मण रास, और लेखक कौन है? कुशाल से हो जाएगा कुशाल। कुशाल से क्या हो जाएगा? कुशाल इसके लेखक है। नेक्स्ट है अपना विजयपाल रासो। विजयपाल रासो इसके लेखक है नल सिंह। कौन है? नल सिंह। देखो सरकारी नौकरी की लड़ाई में विजय पाने के लिए यदि आपको नदी पा, नाले पा, से होकर भी जाना पड़ा तो हम क्या जाएंगे। जैसे कि आपने पढ़ा होगा बहुत से जो पुराने राजनेता होते थे वो बोलते थे भाई हम जब स्कूल जाते थे हमारे, हमारे रास्ते में नदी आती थी, हम उसको पार करके स्कूल जाते थे, हम कोई पहाड़ पार करके स्कूल जाता था। वैसी ऐसी अगर आपको ना सरकारी नौकरी की लड़ाई के अंदर आपको विजय पाना है ना तो आपको ना नदी नाले से होकर जाना पड़ेगा। आपको भी नदी नाले से होकर जाना पड़ेगा, चाहे आपके रास्ते में कितनी भी नदी नाले से रिलेटेड बात का मतलब है कि भाई आपके जीवन में कितनी भी रुकावट है आपको रुकना नहीं है, आपको पढ़ाई करते जाना है। तो सरकारी नौकरी की लड़ाई में विजय पाने के लिए नदी नाले से होकर भी जाना पड़े तो हम जाएंगे। तो हो जाएगा विजय पाने से हो जाएगा विजयपाल रासो, विजय पाने से क्या हो जाएगा विजयपाल रासो, और नदी नाले से क्या हो जाएगा नल सिंह, नदी नाले से क्या हो जाएगा नल सिंह इसके क्या है लेखक है। इसकी भाषा क्या है? पिंगल और वीर रस में लिखा गया ग्रंथ है यह वाला। इसमें करौली का इतिहास है, इस ग्रंथ में करौली के इतिहास का क्या वर्णन है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है अपना संगत रासो। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था संगत रासो, इसके अंदर महाराणा प्रताप के भाई शक्ति सिंह के वंशजों का वर्णन मिलता है और उनके मिलन का वर्णन कहाँ मिलता है? खुमाण रासो के अंदर मिलता है। जो खुमाण रासो किसने लिखा? खुमार छाया दिल लगाने का तो दलपत विजय ने लिखा है। तो संगत रासो के लेखक है गिरधर आसिया। संगत रासो के लेखक कौन है? गिरधर आसिया। अब देखो आपकी जैसी संगत होगी ना आपकी गर्दन ऊपर उठा देगी, मतलब कि आपकी संगत ऐसी होनी चाहिए जो आपकी गर्दन के ऊपर उठा देवे, आपकी गर्दन और धड़ ऊपर उठा दे, मतलब कि आदमी की संगत का ही इसके ऊपर पूरा प्रभाव पड़ता है। अगर उसकी अच्छी संगत होगी तो उसकी वो गर्दन ऊपर उठा देगी, गंदी होगी तो उसकी गर्दन नीचे झुका देगी। तो आपकी संगत ऐसी होनी चाहिए जो आपकी गर्दन और धड़ दोनों के ऊपर उठा दे। बस आपको इतना ही ध्यान रखना है, आपकी संगत ऐसी होनी चाहिए जो आपके घर वालों को और आपकी जो गर्दन और धड़ को क्या ऊपर उठा दे, ऐसा कभी किसी के सामने नीचा नहीं करना पड़े आपको। तो आपकी संगत ऐसी होनी चाहिए जो आपकी गर्दन और धड़ ऊपर उठा देवे। तो संगत से क्या हो जाएगा? संगत रासो, और गर्दन और धड़ से हो जाएगा गिरधर आसिया। गर्दन से गिर और धड़ से धर, तो गिरधर आसिया ने क्या लिखा है? इसको लिखा है। तो संगत रासो से हो जाएगा, संगत ऐसी होनी चाहिए जो आपकी गर्दन और धड़ उठा देवे, तो संगत से हो जाएगा संगत रासो, गर्दन और धड़ से हो जाएगा गिरधर आसिया। गर्दन से क्या जाएगा? गिरधर आसिया।
गर्दन से गिर और धर से धर, तो गिरधर आसिया ने इसको लिखा है। इस ग्रंथ में महाराणा प्रताप के भाई शक्ति सिंह व उसके वंशजों का वर्णन मिलता है। महाराणा प्रताप और शक्ति सिंह के मिलन का वर्णन मिलता है खुमान रासों में, और शक्ति सिंह के वंशजों का वर्णन मिलता है किसमें, संगत रासों के अंदर मिलता है। नेक्स्ट है अपना छत्रपति रासो, मोस्ट इंपोर्टेंट है छत्रपति रासो। छत्रपति रासो के लेखक कौन है? काशी छंगाणी। कौन है? काशी छंगाणी है। देखो छत्रपति महाराज, आपको ऐसे ध्यान रखना है कि भाई ना छत्रपति शिवाजी है ना काशी गए मतीरा, मतीरा लेने। अब देखो इसके अंदर मैंने मतीरा क्यों डाल रहा है, क्योंकि ना मतीरे की राड़ जो हुई थी ना सोलह सौ चौसठ में, उसका वर्णन इसके अंदर मिलता है। अब देखो छत्रपति रासो, काशी छंगाणी दोनों नाम पढ़ते भी अगर अपन ऑप्शन से भी लगाना चाहे ना तो अपन यहाँ तक नहीं पहुंच पाएंगे, इसलिए मैंने ट्रिक के अंदर इसकी डिटेल भी शामिल करी है कि छत्रपति शिवाजी कहाँ गए, काशी गए मतीरा लेना। बस आपको इतना ध्यान रखना है, छत्रपति शिवाजी काशी गए थे मतीरा लेना है। छत्रपति शिवाजी से हो जाएगा छत्रपति रासो, ठीक है, काशी से हो जाएगा काशी छंगाणी ने इस ग्रंथ की रचना करी है, और मतीरे से हो जाएगा मतीरे की राड़ का इसके अंदर वर्णन है। इसमें इस ग्रंथ में बीकानेर का इतिहास मिलता है और इस ग्रंथ में बीकानेर के शासक करण सिंह, ये आपको पता ही होगा, और नागौर के शासक अमर सिंह के बीच हुए सोलह सौ चौवालीस में हुए मतीरे की राड़ का वर्णन मिलता है, ये आपको ध्यान रखना है। और सीधा का सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मतीरे की राड़ का वर्णन किस ग्रंथ में है, तो छत्रपति रासो के अंदर इसका वर्णन मिलता है, ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि छत्रपति शिवाजी कहाँ गए थे, काशी गए थे मतीरा लेने। नेक्स्ट है अपना सुजान सिंह रो रासो। कौन है अपना सुजान सिंह रो रासो, जिसके लेखक है कौन सा, जोगीदास इसके क्या है, लेखक है। देखो सुजान पढ़ने में लगता है सज्जन, सुजान सज्जन, तो जो सज्जन आदमी होगा ना वो सारे जग में जाना जाता है, ये आपको पता ही होगा। जो सज्जन आदमी होगा वो सारे जग में जाना होगा, उसकी सारी ज, सारे जग में वाह वाह होगी। तो सज्जन आदमी, सज्जन अपने सुजान से क्या लिखा सज्जन, तो सज्जन आदमी सारे जग में जाना जाता है, ये आपको पता ही भी होगा कि सज्जन आदमी सारे जग में जाना जाता है। तो सज्जन से हो जाएगा सुजान सिंह रो रासो, और जग से हो जाएगा जोगीदास, जोगीदास में आ रहा है ना जग, तो इसके लेखक कौन है, जोगीदास इसके लेखक है। इस ग्रंथ को वीरपुर विजय के नाम से भी जाना जाता है। इस ग्रंथ को किसके जानते हैं, वरसपुर, वरसपुर, वर्सलपुर, क्या कहते हैं, वर्सलपुर विजय के नाम से भी जाना जाता है। इस ग्रंथ को वर्सलपुर विजय के नाम से भी जाना जाता है सुजान सिंह रो रासो को। नेक्स्ट अपना शत्रु, शत्रुसाल रासो। शत्रुसाल रासो के लेखक है डूंगर सी, डूंगर सी कवि। कौन है, डूंगर सी कवि इसके क्या है, लेखक है। तो कुछ शत्रु आपने पढ़ा भी होगा कि भाई शत्रु है ना पहाड़ के पीछे जाकर छुप गया। पहाड़ को क्या कहते हैं अपन मारवाड़ी में डूंगर कहते हैं, क्या कहते हैं, डूंगर कहते हैं पहाड़ को मारवाड़ी में, क्या कहते हैं, डूंगर। तो आपने पढ़ा भी होगा, हाँ भाई आपका शत्रु कहाँ छुपा हुआ है, पहाड़ के पीछे छुपा हुआ है, पहाड़ के पीछे से आक्रमण कर रहा है। तो शत्रु डूंगर के पीछे छुपा हुआ है, कहाँ पर छुपा हुआ है, डूंगर के पीछे छुपा हुआ है। शत्रुसाल रासो आप जैसे देखोगे आपके दिमाग में आना चाहिए भाई शत्रु कहाँ छुपा हुआ था, डूंगर के पीछे छुपा हुआ था। डूंगर मतलब पहाड़ के पीछे छुपा हुआ था। यही अपनी ट्रिक है कि शत्रु डूंगर पहाड़ के पीछे छुपा हुआ था। शत्रु से हो जाएगा शत्रुसाल रासो और डूंगर से हो जाएगा डूंगर सी कवि। मैं एक भी रासो साहित्य नहीं छोड़ूंगा, एक भी ग्रंथ मैंने इस वीडियो के अंदर नहीं छोड़ा है। जैसे कि ऐसा नहीं हो कि भाई मेरे से किसी कि रासों की किसी ग्रंथ की ट्रिक अच्छी नहीं बनी तो मैंने उसको छोड़ दिया। मैंने उसकी ट्रिक फिर भी बनाई है और फिर भी मैं आपको याद करवाऊंगा, क्योंकि अगर मैंने मैंने एक दो छोड़ दिया और एक दो एग्जाम के अंदर आ गया तो आपको क्या आपको लगेगा कि हाँ भैया वीडियो इसमें से पढ़ा और मेरे को फायदा नहीं हुआ। लेकिन मैंने इसमें सारे के सारे ग्रंथ मिल जाएंगे आपको, सारे के सारे रासों, सारे के सारे ख्यात, सारे के सारे ग्रंथ अपन शामिल करेंगे, आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। तो शत्रु कहाँ छुपा हुआ था? डूंगर के पीछे छुपा हुआ था। शत्रु से हो जाएगा शत्रुसाल रासो, डूंगर से हो जाएगा डूंगर सी कवि ने इसके इस, इस ग्रंथ की रचना करी है। इस काव्य रचना में बूंदी के राव शत्रुसाल का जीवन व्रत वर्णित किया गया है। इस काव्य में छंद संख्या कितनी है? कुल 500 छंद है इसके अंदर, ये लगभग कितने 500 छंद है। अब अपन पूरा सारे के सारे रासो ग्रंथ याद कर चुके हैं। अब अपन पढ़ेंगे राजस्थान के प्रमुख ख्यात साहित्य। कौन से? राजस्थान के प्रमुख ख्यात साहित्य। देखो ख्यात क्या होती है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, ख्यात का अर्थ होता है ख्यात अर्थात ये रा, किसी राजा महाराजा की प्रशंसा में लिखा गया ग्रंथ होता है। ख्यात क्या होता है? ये किसी राजा महाराजा की प्रशंसा में लिखा हुआ ग्रंथ होता है। ख्यात हमेशा गद्य साहित्य में, गद्य साहित्य में लिखी जाती है। किसमें? गद्य साहित्य में लिखी जाती है। तो ख्यात क्या होता है? ख्यात के अंदर राजा महाराजा की प्रशंसा का लिखा गया, प्रशंसा पर लिखा गया ग्रंथ होता है और यह हमेशा गद्य साहित्य में लिखी जाती है। अब सबसे पहले पढ़ते हैं अपन नैन्सी री ख्यात। कौन सी? नैन्सी री ख्यात। अब नैन्सी पढ़ने की ट्रिक की जरूरत ही नहीं है। नैन्सी से हो जाएगा मुर्नोत नैन्सी ने इसकी रचना करी है। नैन्सी री ख्यात की रचना किसने करी है? मुर्नोत नैन्सी ने करी है। ये एकमात्र ऐसी ख्यात है जो चारणों ने नहीं लिखी है। बाकी जितनी भी ख्यात है उनकी सबकी रचना किसने करी है? चारणों ने करी है। लेकिन नैन्सी री ख्यात एकमात्र ऐसी ख्यात है जिसकी रचना किसने नहीं करी है? चारणों ने नहीं करी है। इस ख्यात में मारवाड़ का इतिहास मिलता है। मुन्नो नैन्सी आपको वैसे ही पता है जसवंत सिंह के दरबारी कवि थे, तो इसमें मारवाड़ का इतिहास का वर्णन मिलता है। इस ख्यात की तुलना बाबरनामा से की जाती है। मोस्ट इंपोर्टेंट है कि नैन्सी री ख्यात की तुलना किससे की जाती है? बाबरनामा से की जाती है। मुंशी देवी प्रसाद ने मुन्नोत नैन्सी को राजस्थान का अबुल फजल कहा था। एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा हुआ गया, अगर आप राजस्थान के आप एग्जाम देते हो आपको पता भी होगा, ये क्वेश्चन हजारों बार रिपीट हुआ है कि भाई मुन्नोत की नैन्सी को राजस्थान का अबुल फजल किसने कहा है? मुंशी देवी प्रसाद ने कहा है। इसमें महाराणा प्रताप व मानसिंह की भेंट का वर्णन भी मिलता है। इस इस ख्यात में महाराणा प्रताप व मानसिंह की भेंट का वर्णन भी मिलता है। इस ख्यात को प्रसिद्ध किसने करा? मुरादी दान ने इसको क्या करा? मुरादी दान ने इसको प्रसिद्ध किया है। इसके अंदर कुल एक हजार पृष्ठ है और भाषा कौन सी है? डिंगल है। डिंगल क्या होती है? मारवाड़ी का मिश्रित रूप होता है। मुर्नोत नैन्सी को राजस्थान में जनगणना का अग्रज माना जाता है। क्यों माना जाता है? क्योंकि इन्होंने ही सर्वप्रथम जनगणना के आंकड़े दिए थे। तो मुर्नोत नैन्सी को राजस्थान में जनगणना का अग्रज माना जाता है क्योंकि इन्होंने ही सर्वप्रथम जनगणना के क्या दिए थे? आंकड़े दिए थे। ये राजस्थान की सबसे प्राचीन ख्यात है। कौन सी? राजस्थान की सबसे प्राचीन ख्यात कौन सी? मुर्नोत नैन्सी की ख्यात है। मुन्नोत नैन्सी जसवंत सिंह, मुन्नोत नैन्सी जसवंत सिंह प्रथम के कहते हैं दरबारी थे। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि मुन्नोत नैन्सी जसवंत सिंह प्रथम के दरबारी विद्वान थे। ऐसा माना जाता है कि भाई जसवंत सिंह प्रथम ने ही दक्षिणी अभियान में जाते समय 1670 में गबन के आरोप में मुर्नोत नैन्सी व उसके भाई सुंदरदास की हत्या करवा दी थी। इसके दो प्रमाण मिलते हैं, एक तो कहते हैं कि भाई जसवंत सिंह ने मुर्नोत नैन्सी और उसके भाई सुंदरदास की हत्या करवा दी थी, और कुछ ग्रंथ कहते हैं कि भाई है ना, परंतु कुछ ग्रंथों के अनुसार मुर्नोत नैन्सी ने फुलसरी महाराष्ट्र में आत्महत्या करी। तो ये आपको दोनों ध्यान रखना है कि भाई एक तो जसवंत सिंह ने भी इनकी हत्या करवा दी थी, और कुछ ग्रंथ कहते हैं कि भाई इनका इन्होंने क्या करी थी, फुलसरी महाराष्ट्र में आत्महत्या करी थी, आपको ध्यान रखना है। तो ये अपन ने पूरा क्या पढ़ लिया, नैन्सी री ख्यात पढ़ लिया, जो एकमात्र ख्यात है जिसकी रचना चारणों ने नहीं करी थी, नहीं करी थी। नेक्स्ट है अपना बांकीदास री ख्यात। बांकीदास री ख्यात के लेखक कौन है? बांकीदास ही। बांकीदास को मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, महत्वपूर्ण तथ्य में राजस्थान का बीरबल कहा जाता है। बांकीदास से बांकीदास हो जाएगा, आपको इसके लेखक याद करने की जरूरत नहीं है। बांकीदास दो जोधपुर के शासक मानसिंह के क्या थे? दरबारी थे, दरबारी थे। इस ख्यात में ये जानकारी मिलती है कि 1828 में, मोस्ट इंपोर्टेंट है ये, कि बांकीदास की ख्यात के अंदर ये जानकारी मिलती है कि 1828 ईस्वी में गया के तीर्थ स्थान पर बीकानेर के राजा रतन सिंह ने अपने सामंतों को भविष्य में कन्यावध न करने की क्या करवाई, शपथ दिलवाई। तो ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है भाई, कन्यावध न करने की शपथ या फिर कन्यावध न करने की जानकारी किस ख्यात के अंदर मिलती है? तो बांकीदास की ख्यात में मिलती है, जो बांकीदास ने लिखी है। बांकीदास आसिया की अन्य रचनाएं कौन सी? तो इन्होंने नीति मंजरी लिखी है, एक दातार बावने भी इन्होंने लिखी है। तो बांकीदास आसिया की अन्य रचनाएं कौन सी? नीति मंजरी और दातार बावने। नेक्स्ट हमने दयालदास री ख्यात या फिर बीकानेर रा राठौड़ों की राठौड़ों री ख्यात या फिर दयालदास खींचिया ने इसको क्या लिखा है? लिखा है। तो दयालदास खींची दयालदास री ख्यात के लेखक कौन है? दयालदास, कोई जरूरत ही नहीं याद करने की, नाम के अंदर आता है। बीकानेर रा राठौड़ों की ख्यात भी इसको कहा जाता है। दयालदास बीकानेर के शासक रतन सिंह के कहते दरबारी थे, ठीक है, इनके कहते हैं दरबारी थे। आपको ये मोस्ट इंपोर्टेंट रखना है कि बीकानेर राठौड़ों की ख्यात किसको कहा जाता है? दयालदास की ख्यात को कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। दयालदास की अन्य रचनाएं आखियानी, आख्यानी, कल्पद्रुम और गामारी पट्टारी विगत इनकी क्या अन्य रचना है। ये भी मैं आपको ट्रिक से याद करवाता हूँ। जैसे कि आपको पता है आजकल जो गम होता है ना वो दयालु दयालु इंसान को ही मिलते हैं। जो जो खतरनाक इंसान होते हैं, बेकार इंसान होते हैं, उनको कम गम मिलते हैं क्योंकि वो गम दिल लेते ही नहीं है। तो आजकल गम है ना दयालु इंसान को ही मिलते हैं। तो आज से हो जाएगा आख्यानी, कल से हो जाएगा कल्पद्रुम और गम से हो जाएगा गामारी पट्टारी विगत। और दयालु इंसान को मिलता दयालु से हो जाएगा दयालदास। इसके क्या है लेखक है, आपको ध्यान रखना है। इनकी अन्य रचनाएं भी मैंने आपको ट्रिक से याद करवा दी है। नेक्स्ट है अपना मुंडियारी ख्यात, जिसको राठौड़ों की ख्यात कहते हैं। इसको कहते हैं राठौड़ों की ख्यात कहते हैं। क्यों कहते हैं मैं ये आपको मत बताऊंगा, लेकिन राठौड़ों री ख्यात बीकानेर रा राठौड़ों की ख्यात किसको कहते हैं? दयालदास को कहते हैं। और राठौड़ों की ख्यात किसको कहते हैं? मुंडियारी ख्यात को कहा जाता है। ये आपको ध्यान रखना है, दोनों क्वेश्चन कंफ्यूज नहीं करें। आपको राठौड़ों की ख्यात आवे ना केवल तो मुंडियारी ख्यात, लेकिन बीकानेर रा राठौड़ों की ख्यात आवे तो दयालदास री ख्यात को कहा जाता है। इसकी रचना चारणों ने करी है, ठीक है। मुंडियार क्या था? ये नागौर का एक परगना था जहां चारणों ने इस ख्यात की रचना करी थी। इस ख्यात में राव सिंहा से लेकर जसवंत सिंह प्रथम तक का इतिहास मिलता है, जिस कारण इसे राठौड़ों की ख्यात कहते हैं। ये आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट हमने मारवाड़ रा परगना री विगत ख्यात। वैसे तो ये विगत है लेकिन इसको ख्यात का दर्जा भी प्राप्त है, इसलिए अपन क्या लगाते हैं, इसके आगे ख्यात लगाते हैं। इसको गांवारी ख्यात कहा जाता है। क्यों कहा जाता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। मारवाड़ रा परगना री विगत ख्यात या फिर गांवारी विगत, इसके लेखक कौन है? मुर्नोत नैन्सी है। अब मान आई लड़, आपकी लड़ाई हो गई तो आपको किसी ने कहा मार गन्ने से मुंह पर, तो अब आप उसको बहुत मार रहे थे लेकिन वो मर रहा नहीं था, तो आप एक जने ने आपको बोला भाई इसके गन्ने से इसके मुंह पे मारेगा तभी मरेगा, तो मार गन्ने से मुंह पर, मार से हो जाएगा मारवाड़ रा, रा और गन्ने से हो जाएगा परगना, तो मारवाड़ रा परगना री विगत ख्यात के लेखक कौन है? मुंह से हो जाएगा मुरनोत नैन्सी इसके लेखक हो। वैसे भी अगर आपको नॉर्मल भी ये याद है तो आप इसको नॉर्मल भी याद रख सकते हो, क्योंकि नैन्सी री ख्यात मुरनोत नैन्सी ने लिखी और मारवाड़ रा परगना की विगत ख्यात भी किसने लिखी है? मुरनोत नैन्सी ने लिखी है। और राजस्थान की प्राचीन ख्यात कौन सी थी? नैन्सी री ख्याति। लेकिन राजस्थान की सबसे बड़ी ख्यात कौन सी है? मारवाड़ रा परगना दी विगत ख्यात है। नाम ही इतना बड़ा है तो राजस्थान की सबसे बड़ी ख्यात तो होना ही था। इस ग्रंथ की तुलना अबुल फजल के ग्रंथ आईने अकबरी अकबरनामा से की जाती है, यह आपको ध्यान रखना। अब देखो बाबरनामा से तुलना किसकी की जाती है? नैन्सी री ख्यात। और अकबरनामा से किसकी जाती है? मारवाड़ रा परगना री विगत ख्यात की की जाती है, आपको ध्यान रखना है। इस ग्रंथ में सोलह सौ अट्ठावन से बासठ ईस्वी में प्रत्येक गांव की जनसंख्या व आर्थिक व सामाजिक स्थिति की जानकारी मिलती है। प्रत्येक गांव की, ये गांव पर गौर करना, प्रत्येक गांव की जनसंख्या व आर्थिक व सामाजिक स्थिति की जानकारी मिलती है, इसलिए इसे मारवाड़ का, मारवाड़ या राजस्थान का गजेटियर कहा जाता है, क्योंकि गजेटियर के अंदर भी ये सारी जानकारी मिलती है, इसलिए इसको मारवाड़ या राजस्थान का गजेटियर भी कहा जाता है। और इसके अंदर गाँवों का वर्णन है, इसलिए इसको गांवारी ख्यात कहा जाता है। अब आपको चार ऑप्शन देकर ऐसा क्वेश्चन बोला जा सकता है कि भाई किस ख्यात को गांवारी ख्यात के नाम से भी जाना जाता है, तो मारवाड़ रा परगना री विगत ख्यात को गांवारी ख्यात के नाम से भी जाना जाता है। नोट, जनसंख्या के आंकड़े सर्वप्रथम मुरनोत नैन्सी ने दिए थे, जैसे आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ, वापस आपका रिवीजन हो रहा है इससे कि जनसंख्या के आंकड़े सर्वप्रथम मुरनोत नैन्सी ने ही दिए थे, जिस कारण इसे जनसंख्या का, जिस कारण इन्हें जनसंख्या का अग्रज कहा जाता है। अब देखो अपन सारे रासो साहित्य याद कर, याद कर चुके हैं, राजस्थान के सारे ख्यात साहित्य याद कर चुके हैं। अब अपन राजस्थान के प्रमुख साहित्य ग्रंथ याद करेंगे। इससे क्या हुआ, मैंने साहित्य ग्रंथों के अंदर भी ये सारे शामिल कर सकता था, लेकिन कभी कोई रासो आता, कभी कोई रासो आता, आप कंफ्यूज हो जाते, इसलिए मैंने एक तरफ सारे रासो कर दिए, एक तरफ सारे ख्यात कर दिए। अब प्रमुख साहित्य ग्रंथ जो होंगे वो अपन याद कर लेंगे। अब सबसे पहले अपना है शिशुपाल वध, जिसके लेखक है महाकवि माघ। मोस्ट इंपोर्टेंट, ये बार बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है कि शिशुपाल वध के लेखक कौन है, महाकवि माघ है। अब देखो शिशुपाल वध, अब देखो शिशु का वध हो गया, पढ़ने में भी लगता है भाई शिशु का वध कर दिया, किसने कर दिया, एक बाघ ने कर दिया। एक जंगल में एक बच्चा सो रहा था, उसका वध किसने कर दिया, एक बाघ ने आकर कर दिया। तो शिशु का वध कर दिया एक बाघ ने, बाघ पढ़ने में लगता है ना माघ, तो शिशु का वध से हो जाएगा शिशुपाल वध, और बाघ से क्या हो जाएगा माघ, बाघ पढ़ने में लगता है ना माघ, तो शिशु का वध किसने करा था, एक बाघ ने करा था, बाघ से माघ। तो शिशुपाल वध के लेखक कौन है, कवि माघ है। ये कवि माघ कहाँ के थे, ये भीनमाल जालोर के थे। इस, इस ग्रंथ की भाषा कौन सी, संस्कृत भाषा में लिखा गया है। वो कवि माघ को राजस्थान का वाल्मीकि भी कहा जाता है। यह मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि कवि माघ को राजस्थान का वाल्मीकि भी कहा जाता है।
नेक्स्ट ग्रंथ है अपना ढोला मारू का दुहा, ढोला मारू रा दुआ, ये इसके लेखक कौन है? कवि कल्लोल है इसके लेखक है। अब ढोला मारू के बारे में आपका, उनकी प्रेम कहानी के बारे में आपने पढ़ा भी होगा, सुना भी होगा। और देखो जो उतना इस तरीके से याद करवाता हूँ मैं आपको, बिल्कुल शानदार ट्रिक, मजा आ जाएगा आपको। ये जो मारू का कौन था, दूल्हा कौन था? ढोला था। इसी पे लिखा गया है कि ढोला मारू का धुआं। तो मारू का जो दूल्हा कौन था? ढोला था। ये कैसा था? ये काला भी नहीं था और लाल भी नहीं था, ये क्या था? काला लाल था। काला लाल पढ़ने में लगता कल्लोल। तो ढोला जो मारू का दूल्हा था वो कैसा था? काला और लाल था। तो काला और लाल कल्लोल, काला और लाल कल्लोल। तो आपको ऐसा ध्यान रखना, जो मारू का दूल्हा था ना वो काला भी नहीं था लाल भी नहीं था, वो काला लाल था। तो काला लाल पढ़ने में लगता कल्लोल। तो बस यही अपनी ट्रिक है, बिल्कुल शानदार है, कभी नहीं भूलोगे आपके। जैसे आपके ढोला मारू आपके सामने आएगा तो आपको दिमाग में ध्यान आएगा कि मारू का दूल्हा तो काला भी नहीं था लाल भी नहीं था, तो वो क्या था? काला लाल था। तो काला लाल कल्लोल, काला लाल कल्लोल, ठीक है। मारू ढोला जो मारू का दूल्हा था वो काला, काला और लाल था, काला लाल से कल्लोल था। इसकी भाषा कैसी है? डिंगल है। ये डिंगल भाषा का प्रथम काव्य ग्रंथ माना जाता है। तो ये डिंगल भाषा का प्रथम काव्य ग्रंथ माना जाता है। इस ग्रंथ में ढोला मारू की प्रेम कहानी का सुंदर चित्रण हुआ है। इस ग्रंथ में श्रृंगार रस को प्रधानता दी गई है। ये ढोला कौन था? ये ढोला वही था जो कहते हैं अपने आमेर के अंदर कछवाहा वंश का संस्थापक था, दुल्हे राय या फिर तेजकरण। ये ढोला का ये कहाँ के थे? ये नरवर, नरवर मध्य प्रदेश के थे, एमपी के थे। और मारू कहाँ की थी? पुगल बीकानेर की थी। अब सेकंड ग्रेड के अंदर क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि भाई इनकी शादी के समय इनकी उम्र क्या थी? तो विवाह के समय ढोला तो क्या था? तीन साल का था और मारू उसकी आधी थी ढाई साल की थी, डेढ़ साल की थी, सॉरी डेढ़ साल की थी, ये आपको ध्यान रखना है। तो विवाह के समय ढोला तो तीन साल का था और मारू उसकी आधी थी डेढ़ साल की थी, ये आपको ध्यान रखना है। सेकंड ग्रेड के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट अपना कान्हड़देव प्रबंध, मोस्ट हजारों बार एग्जाम के अंदर पूछा गया कान्हड़देव प्रबंध, इसके लेखक कौन है? पद्मनाभ। अब देखो कान्हड़देव के अंदर क्या आ रहा है? कान और नाभ, पद्मनाभ के अंदर है नाभि। वो कान और नाभि शरीर के अंदर अंग है, ये आपको पता ही होगा। कान और नाभि क्या शरीर के अंग है। तो बस यही अपनी ट्रिक है, कान से निकाला अपन ने कान्हड़देव प्रबंध और नाभि से हो जाएगा पद्मनाभ के अंदर आ रहा लास्ट में नाभ, नाभ से नाभि। तो कान्हड़देव प्रबंध के लेखक कौन है? पद्मनाभ है, कभी नहीं भूलोगे आप। इस ग्रंथ में अलाउद्दीन खिलजी व कान्हड़देव चौहान के समय हुए के मध्य हुए के मध्य हुआ तेरह सौ ग्यारह के युद्ध का वर्णन मिलता है तथा इसी में जालोर के चौहान शासकों का वर्णन भी मिलता है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है अपना अजीतोदय, इसके लेखक है जगजीवन राम भट्ट। अब देखो अजीतोदय में क्या था? अजीत सिंह, और अजीत सिंह को कोई नहीं जानता, जिसने राजस्थान का इतिहास पढ़ा है संपूर्ण दुनिया जानती है अजीत सिंह को। तो मारवाड़ के अजीत सिंह को का जीवन पूरा जग जानता है, इनका जो जीवन था ना इसके बारे में पूरा जग जानता है। जिसने राजस्थान का इतिहास पढ़ा वो तो इनके बारे में जानते ही होगा। तो मारवाड़ के अजीत सिंह के जीवन को पूरा जग जानता है। तो अजीत सिंह से क्या हो जाएगा? अजीतोदय, और जीवन जग, तो उनके जीवन को पूरा जग जानता है। तो जीवन जग से क्या हो जाएगा? जगजीवन राम भट्ट इसके क्या है? लेखक है। अजीतोदय जैसे आपके सामने आएगा अजीत सिंह, तो अजीत सिंह के जीवन को पूरा संपूर्ण जग जागता है, जग जानता है। तो जग जीवन से क्या हो जाएगा? जगजीवन भट्ट इनका हो जाएगा लेखक। जगजीवन राम भट्ट अजीत सिंह के कहते हैं दरबारी थे। इस ग्रंथ में मारवाड़ के इतिहास का वर्णन किया गया है। यहाँ पे भी मैंने बता दिया आपको ट्रिक के अंदर भी मारवाड़, तो आप कंफ्यूज नहीं होगा, आपको इसके अंदर मारवाड़ के इतिहास का वर्णन मिलता है।
नेक्स्ट है अपना करमचंद्र वंशी कीर्तन काव्यम। करमचंद वंशी कीर्तन काव्यम के लेखक कौन है? जय सोम है। अब देखो करमचंद के अंदर आया कर्म। अब आप अच्छा कर्म करोगे तो आपकी जय जयकार होगी, और जय जयकार एक दो बार नहीं होगी, सौ सौ बार हो गया। बुरा कर्म करोगे तो कोई आपकी जय जयकार नहीं करेगा। तो अच्छा कर्म करोगे तो आपकी जय जयकार होगी, वो भी एक दो बार नहीं, सौ सौ बार होगी। तो अच्छा कर्म से हो जाएगा, कर्म से हो जाएगा करमचंद वंशी कीर्तन काव्यम, और जय जयकार होगी वो भी सौ सौ बार, तो इससे हो जाएगा जय सोम। तो जय जयकार होगी सौ बार, तो जय सोम इसके क्या है, लेखक है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है अपना राव जैतसीरो छंद, मोस्ट इंपोर्टेंट है। राव जैतसीरो छंद के लेखक कौन है? बिट्टू सूजा। अब देखो राव जैतसीरो के अंदर आ रहा जेतसी, जैसी पढ़ने में लगता है जैसी, अब जैसी करनी वैसी भरनी तो आपने सुना ही होगा। अब अपन कहावत को पलट रहे हैं, जैसी करनी वैसी सजा होगी। जैसी करनी वैसी भरनी का मतलब यही था कि भाई आप जैसा कर्म करोगे आपको वैसा ही फल मिलेगा। तो जैसी करनी वैसी सजा होगी, अच्छी करनी होगी तो अच्छी सजा मिलेगी और बुरी करनी होगी तो बुरी सजा मिलेगी। तो अच्छी करनी वैसी सजा होगी, जैसी करनी वैसी सजा। तो जैसी से हो जाएगा राव जैसीरो छंद और सजा से हो जाएगा बिट्टू सूजा। सूजा के अंदर आना सजा, तो बिट्टू सूजा इसके क्या है, लेखक है। राव जैसीरो चंद्र बिट्टू सूजा, जैसी करनी वैसी सजा होगी। जैसी से राव जैसीरो चंद्र, सजा से हो जाएगा बिट्टू सूजा क्या है, इसके लेखक है। इसमें बीकानेर के शासक राव जैसी व अकबर के पुत्र कामरान के मध्य हुए युद्ध का वर्णन है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। किस ग्रंथ में बीकानेर के शासक राव जैसी व अकबर के पुत्र कामरान के मध्य हुए युद्ध का वर्णन मिलता है? तो राव जैसीरो छंद के अंदर मिलता है। इस ग्रंथ में बीकानेर के इतिहास की जानकारी मिलती है। बिट्टू सूजा ने इस ग्रंथ में लूणकरण को, राव लूणकरण को कलयुग का कर्ण कहा था। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। बिट्टू सूजा ने किसको कलयुग का कर्ण कहा? लूणकरण को कहा। लेकिन एक मुंशी देवी प्रसाद ने राय सिंह को राजपूताने का कर्ण कहा। कंफ्यूज मत होना। बिट्टू सूजा ने तो लूणकरण सिंह को कलयुग का कर्ण कहा है और मुंशी देवी प्रसाद ने राय सिंह को राजपूताने का कर्ण कहा है, ये आपको ध्यान रखना है। बिट्टू सूजा बीकानेर नरेश कल्याणमल के क्या थे? आश्रित कवि थे, ये आपको ध्यान रखना है। बिट्टू सूजा बीकानेर नरेश कल्याणमल के क्या थे? आश्रित कवि थे। नेक्स्ट अपना हरविलास। हरविलास के लेखक कौन है? राजशेखर। कौन है? राजशेखर। बिल्कुल इजी ट्रिक बनाइए, कभी नहीं भूलोगे। हरविलास, देखो इसकी ट्रिक क्या थी, हर छोटी छोटी बात पर विलाप करोगे तो आपको कभी भी शिखर पे नहीं पहुंच पाओगे। हर विलास के अंदर क्या आ रहा है, हर विलास के अपने लिए, हर विलास को लिया अपने विलाप, विलाप करना मतलब कि दुख मनाना। तो हर छोटी छोटी बात पर जो आदमी है ना दुख मनाता रहता है ना, वो कभी भी शिखर पे नहीं पहुंच पाता है। अगर आपको शिखर पे पहुंचना है तो आपको छोटी मोटी बातों को तो भूलना पड़ेगा। तो हर विलास को अपने याद रखा, हर छोटी मोटी मोटी बात पर आप विलाप करोगे तो कभी भी कहाँ नहीं पहुंच पाओगे, शिखर पे नहीं पहुंच पाओगे। शिखर से हो जाएगा राजशेखर, इसके क्या है, लेखक है। नेक्स्ट है अमर काव्य वंशावली, मोस्ट इंपोर्टेंट। अमर काव्य वंशावली, अमर काव्य वंशावली के लेखक है रणछोड़ भट्ट तेलंग। ये मतलब देखो अमर काव्य वंशावली के लेखक कौन है? रणछोड़ भट्ट तेलंग। अपन भी है ना हिस्ट्री के अंदर ना उसी राजा के बारे में पढ़ते हैं जो वीर होता है, जो कभी भी अपने रण को छोड़ के नहीं भागा। तो दुनिया में अमर वो ही हुआ जो कभी रण, रण छोड़कर नहीं भागा। अगर जो कोई रण छोड़ के भाग गया उसके बारे में कोई पढ़ता भी नहीं है और उसको कोई जानता भी नहीं है। तो दुनिया में अमर वो ही हुआ है जो कभी भी रण छोड़कर नहीं भागा, जैसे कि महाराणा प्रताप कभी भी रण छोड़ के नहीं भागे, इसलिए तो अपन अमर है, वो अमर है, आज तक अपन उनके बारे में पढ़ते हैं। तो दुनिया में अमर वही हुआ जो कभी भी रण छोड़कर नहीं भागा। तो अमर से हो जाएगा अमर काव्य वंशावली और रण छोड़ से हो जाएगा रणछोड़ भट्ट तेलंग, इसके क्या है, लेखक है। रणछोड़ भट्ट तेलंग वो ही है जो इसने राजसिंह प्रशस्ति लिखी है।
राज सिंह प्रशस्ति सोलह सौ छिहत्तर इसी ग्रंथ पर आधारित है। मोस्ट इंपोर्टेंट है कि राज सिंह प्रशस्ति किस ग्रंथ पर आधारित है, तो अमर काव्य वंशावली ग्रंथ पर आधारित है। राज प्रशस्ति का बचा हुआ इतिहास, आर एस के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है कि राज प्रशस्ति का बचा हुआ इतिहास अर्थात मेवाड़ का इतिहास रणछोड़ भट्ट तेलंग ने कहाँ पर लिखा, वो इसी पुस्तक में लिखा है, अमर काव्य वंशावली नामक पुस्तक में लिखा है रणछोड़ भट्ट तेलंग ने। इसी पुस्तक पर यह प्रशस्ति आधारित है। इस ग्रंथ में महाराणा राज सिंह का वर्णन मिलता है। इस ग्रंथ में नहीं, इस प्रशस्ति में, किसमें, इस प्रशस्ति में, राज सिंह प्रशस्ति में मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। राज सिंह प्रशस्ति में बहुत से बच्चे राज सिंह लगाकर आ जाएंगे, लेकिन इस राज सिंह प्रशस्ति में सर्वाधिक वर्णन महाराणा कुंभा का करा गया है, ये आपको ध्यान रखना है। और इस प्रशस्ति में मीणा जाति का भी जिक्र मिलता है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है अपना पद्मावत। पद्मावत जो अभी मूवी भी आई थी पद्मावत, ये मलिक मोहम्मद जायसी की पुस्तक पर आधारित मूवी थी। तो इसके लेखक कौन है, पद्मावत के लेखक कौन है, मलिक मोहम्मद जायसी। देखो इसका बिल्कुल शानदार, पद्मनी आप जानते हो किससे प्रेम करती थी, रावल रतन सिंह से करती थी, जब भी तो अलाउद्दीन के घर से निकाल के ले आई थी रावल रतन सिंह को। तो पद्मनी की मोहब्बत रतन सिंह के लिए, पद्मनी की मोहब्बत रतन सिंह के लिए थी, आपको पता होगा कि पद्मनी की मोहब्बत किस, मोहब्बत किसके लिए थी, रतन सिंह के लिए थी। तो पद्मनी से हो जाएगा पद्मावत, मोहब्बत से क्या हो जाएगा मलिक मोहम्मद जायसी, आ रहा ना मोहम्मद, तो मलिक मोहम्मद जायसी इसके क्या है, लेखक है। ये ग्रंथ मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में लिखा गया था। इस ग्रंथ में चित्तौड़ के राजा रतन सिंह व सिंहल प्रदेश की राजकुमारी पद्मिनी की प्रेम कथा व अलाउद्दीन खिलजी के साथ हुए चित्तौड़ के प्रथम साके तेरह सौ तीन का वर्णन मिलता है। ये तो आपको पता ही होगा, बस आपको इतना ध्यान है। पद्म-, पद्मावत के लेखक कौन है, मलिक मोहम्मद जायसी है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है अपना पृथ्वीराज विजय। पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है, जयानक है। पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है, जयानक। अब देखो आपको पृथ्वी को विजय करना है, पूरी पृथ्वी को विजय करना है, तो पृथ्वी को विजय करने के लिए आपके क्या पास क्या होनी चाहिए, भयानक ताकत की जरूरत है। तो पृथ्वी को विजय, विजय करने के लिए भयानक ताकत की क्या होती है, जरूरत होती है। बिल्कुल ताकत, भयानक ताकत के बगैर आप पृथ्वी को विजय नहीं कर सकते हो। तो यही अपनी ट्रिक है कि पृथ्वीराज विजय, पृथ्वी को विजय करने के लिए भयानक ताकत की जरूरत होती है। तो पृथ्वी को विजय से हो जाएगा पृथ्वीराज विजय और भयानक से जयानक, पढ़ने में लगता है ना भयानक जयानक। तो पृथ्वी को विजय करने के लिए भयानक ताकत की जरूरत होती है, भयानक से क्या निकाला है अपन ने, जय, जयानक निकाला है। इस ग्रंथ में सपादलक्ष व अजमेर के चौहानों का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट अपना हम्मीर महाकाव्य। हम्मीर महाकाव्य के लेखक है नयन चंद्र सूरी। अब बस आपको इसके अंदर इतना याद रखना है कि हमारे महान नयन, क्या याद रखना है आपको, हमारे महान नयन। तो हमारे महान से क्या हो जाएगा हम्मीर महाकाव्य, नयन से हो जाएगा नयन चंद्र सूरी ने इसको लिखा है। बिल्कुल इजी दिख रहा है आपको, जितने भी हम्मीर से ग्रंथ आएंगे मैं हमारे से याद करवाऊंगा। अभी आप देखना इसके बाद सारे हम्मीर से रिलेटेड ग्रंथ मैंने डाले हैं। तो हम्मीर महाकाव्य हमारे महान नयन, हमारे महान नयन, तो हमारे जो नयन है वो महान ही तो है, तो हमारे महान नयन। तो हम्मीर महाकाव्य के लेखक कौन है, नयन चंद्र सूरी है। इसकी भाषा कौन सी, संस्कृत भाषा में लिखा गया गया है। इस ग्रंथ में रणथंभौर के चौहान राजा हम्मीरदेव चौहान व अलाउद्दीन खिलजी के मध्य हुए तेरह सौ एक के युद्ध का वर्णन मिलता है। रणथंभौर के प्रथम साके का वर्णन इसके अंदर मिलता है, ये आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट है हमीर हमीर हट, इसके लेखक कौन है? चंद्रशेखर। हमीर हट चंद्रशेखर। अब देखो चंद्रशेखर आजाद को तो आप जानते होंगे, इन्होंने एक हट रख ली, रख ली थी। हट क्या होती है? जिद होती है। इन्होंने एक हट, इनकी एक हट थी कि भाई देश को आज़ाद करवा के रहूँगा, और इन, इन्हों के प्रयासों से देश आज़ाद भी हुआ था, इन सभी के प्रयासों से देश आज़ाद हुआ था। तो हमीर हट, देखो हट से हो जाएगा जिद, तो जिद किसने करी थी? चंद्रशेखर आज़ाद ने करी थी देश को आज़ाद करवानी थी। ये अपनी ट्रिक है। हट जिद थी किसकी? चंद्रशेखर आज़ाद में कि देश को आज़ाद कराने की। तो चंद्रशेखर आज़ाद में क्या थी? हट थी। हट क्या होती है? जिद। किसको? देश को आज़ाद करवाने की। तो हमीर हट के लेखक कौन है? चंद्रशेखर इसके लेखक है। नेक्स्ट है अपना सूरजन चरित्र। सूरजन चरित्र के लेखक भी कौन है? चंद्रशेखर शेखर है। अब देखो सूरजन में आ रहा सूरज और इसमें आ रहा चांद, तो सूरज और चांद ऐसे भी रिलेट कर सकते हो आप। और वो सूरज और चांद दोनों के शिखर पर पहुंचना बहुत मुश्किल है। चांद के शिखर पर तो फिर पहुंच जाओ, लेकिन सूरज के शिखर पर पहुंचना बहुत ज्यादा मुश्किल है। तो सूरजन चरित्र में आ रहा सूरज और चंद्रशेखर में लिखा अपन किसमें से क्या निकाला अपना चांद, तो सूरज और चांद, और सूरज और चांद के शिखर पर पहुंचना बहुत ज्यादा मुश्किल है। शिखर से हो जाएगा चंद्रशेखर, तो चंद्रशेखर हो जाएगा इसके लेखक हो जाएंगे। नेक्स्ट है अपना हमीर रायण। हमीर रायण इसके लेखक है भांडव व्यास। इसके लेखक कौन है? भांडव व्यास। हमीर रायण के लेखक कौन है? भांडव व्यास। अब देखो हमीर रायण ये मोस्ट इंपोर्टेंट ग्रंथ इसलिए है क्योंकि ना इस ग्रंथ के अनुसार हमीर देव और अलाउद्दीन खिलजी के बीच में जो युद्ध हुआ था ना, उसका कारण इसने बताया कि भैया ना हमीर देव ने अलाउद्दीन खिलजी के विद्रोही सेनापति मोहम्मद शाह व उसकी पत्नी चिमना को शरण दी थी। ये इसके इनके बीच के युद्ध का प्रमुख कारण था, इस ग्रंथ में बताया गया है। तो देखो हमीर देव ने उन दोनों को शरण दी, तो ये मतलब कि ये बात सही थी। आपसे आप, आपसे किसी ने आपकी राय मांगी थी भाई हमीर देव को ऐसा करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए, तो आपने बोला कि भाई यार दोनों को भाड़ में देना जाने देना चाहिए था उनको, हमीर देव को क्या करना था उन दोनों से, मतलब कि क्योंकि हो सकता है कि अलाउद्दीन खिलजी की ये चाल उन दोनों को भेजकर युद्ध का एक बहाना बना लिया उसने, तो ऐसा तो आपने क्या बोला भाई भाड़ में जाने देना चाहिए था, उनको शरण नहीं देनी चाहिए थी, ये आपको ध्यान रखना है। तो हमीर रायण के लेखक है भांडव व्यास। हमारी राय में इन दोनों को भाड़ में जाने देना चाहिए था, शरण नहीं देनी चाहिए थी। हमारी राय से हो जाएगा हमीर रायण, आ रहा है ना इसमें राय, तो हमारी राय से हमीर रायण, ठीक है, भाड़ से हो जाएगा भांडव व्यास, इसके क्या है लेखक है भांडव व्यास, इसके लेखक है। इस ग्रंथ में हमीरदेव चौहान की उपलब्धियों का वर्णन है, ठीक है। इस ग्रंथ के अनुसार अलाउद्दीन खिलजी द्वारा रणथंभौर पर आक्रमण करने का कारण हमीरदेव द्वारा अलाउद्दीन खिलजी के विद्रोही सेनापति मोहम्मद शाह व उनकी पत्नी चिमना को शरण देना था, उनकी पत्नी चिमना को शरण देना था। अब नेक्स्ट अपना एकलिंग महामात्य, मोस्ट इंपोर्टेंट है एकलिंग महामात्य। इनके लेखक कौन है? कान्हा व्यास है। इसके लेखक कौन है? कान्हा व्यास है। देखो इसकी ट्रिक आपने क्या बनाई, देखो एकलिंग में आ रहा है एकलिंग जी, और एकलिंग जी के आशीर्वाद से एक ना एक दिन अपन कहीं ना कहीं नौकरी लगी जाएंगे सबके सब। तो एकलिंग जी के आशीर्वाद से एक दिन कहीं ना कहीं सबकी नौकरी लगी ही जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है। तो एकलिंग से क्या हो जाएगा, एकलिंग महामात्य, एकलिंग से क्या हो जाएगा, एकलिंग महामात्य, वो कहीं ना कहीं से क्या हो जाएगा, कान्हा व्यास। कान्हा व्यास पढ़ने में लगता है ना कहीं ना कहीं, तो कान्हा व्यास। तो एकलिंग महामात्य के लेखक कौन है, कान्हा व्यास। तो एकलिंग जी के आशीर्वाद से कहीं ना कहीं सबकी नौकरी लग जाएगी, तो कहीं ना कहीं से हो जाएगा कान्हा व्यास, इसके क्या है लेखक है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट ग्रंथ है क्योंकि ये इस ग्रंथ में मेवाड़ शासकों की वंशावली का वर्णन मिलता है। इस ग्रंथ के इसके दो भाग हैं। कहा जाता है कि भाई इस ग्रंथ के प्रथम भाग जिसका नाम था राजवर्णन के लेखक की रचना किसने की थी, महाराणा कुंभा ने की थी। और इस ग्रंथ के दूसरे भाग जिसका नाम था क्या था? एकलिंग महामात्य की रचना कुंभा के निर्देशन में किसने करी थी? कान्हा व्यास ने की थी। तो इस ग्रंथ के दो भाग थे, जिसका जिसका प्रथम भाग था राजवर्णन जो कुंभा ने लिखा, और इसका दूसरा भाग किसने लिखा? कान्हा व्यास ने लिखा कुंभा के निर्देशन में। ये कान्हा व्यास कौन थे? ये कान्हा व्यास कुंभा के दरबार में सर्वश्रेष्ठ दरबारी तथा संगीत शास्त्र के ज्ञाता थे। कुंभा के दरबार के सर्वश्रेष्ठ दरबारी कवि तथा संगीत शास्त्र के ज्ञाता थे। नेक्स्ट है अपना राज रत्नाकर। अब देखो राज, अब देखो राज से रिलेटेड राजस्थान के अंदर छह ग्रंथ है। कितने? छह ग्रंथ है। सारे के स्टार्टिंग होती है राज से। अब आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, मैं आपको सारे के सारे ग्रंथ बता दूं। वैसे तो मैं एक डाल देता, आपको छोड़ देता, बाकी मैं आपको दूसरे ग्रंथ बता देता, लेकिन क्वेश्चन अगर एक से नहीं आया तो दूसरे से आ जाएगा, तो आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन गलत हो जाएगा। इसलिए मैंने सारे के सारे ग्रंथ इसमें डाले, चीटिंग बिल्कुल भी नहीं करी है। तो राज रत्नाकर के लेखक कौन है? सदाशिव भट्ट। देखो राजरत्नों, देखो राजरत्न, राज रत्नाकर के अंदर आ रहा है रतन, क्या आ रहा है? रतन आ रहा है। और राजरत्नों पर वही करेगा जो सदाशिव को मानता है, जो शिव को नहीं मानता वो राजरत्नों पर कभी नहीं करेगा। ये अपनी ट्रिक है कि राजरत्नों पर वही करेगा जो सदाशिव को मानता है। तो वो राजरत्नों से हो जाएगा राजरत्नाकर, और सदाशिव से हो जाएगा सदाशिव भट्ट, इसके क्या है? लेखक है। इस ग्रंथ में महाराणा राज सिंह का इतिहास मिलता है। अब देखो एक और आ गया राजप्रकाश। अब देखो राजप्रकाश, अब देखो राजप्रकाश के अंदर से अपन निकलेंगे राजा के ऊपर प्रकाश। प्रकाश का मतलब किसी चीज पर प्रकाश डालना है फिर ध्यान देना कि राजा के ऊपर प्रकाश देने की जरूरत को कब होती है? जब वो क्या होता है? किशोर होता है, जवान होता है। क्योंकि अगर वो किशोर जब वो किशोर उसके ऊपर ध्यान दे दिया तो वो आगे जाके बढ़िया राजा बनेगा, अगर ध्यान नहीं दिया तो बेकार राजा बनेगा। तो राजा के ऊपर प्रकाश ध्यान देने की जरूरत तब होती है जब वो क्या होता है? किशोर होता है। ये आपको ध्यान रखना है, अपन सबका रिवीजन भी करेंगे, देखना आप। तो राजप्रकाश का हो जाएगा राजप्रकाश। राजा के ऊपर प्रकाश डालने की जरूरत कब होती है? जब वो कैसा होता है? किशोर होता है। किशोर से हो जाएगा किशोरदास इसके लेखक है। इस ग्रंथ में महाराणा राज सिंह के द्वारा टीका दौड़ के बहाने मुगलों के इलाकों को लूटने का वर्णन मिलता है कि महाराणा राज सिंह ने टीका दौड़ चलाई थी जिसके बहाने वो क्या करते थे? मुगलों के इलाके लूटते थे। इस ग्रंथ में हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की विजय मानता है। तो ये ग्रंथ क्या करता है? हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की विजय मानता है। वैसे तो ये दोनों, ये युद्ध था वो अनिर्णायक था, लेकिन ये ग्रंथ क्या मानता है कि इस युद्ध में किसकी? महाराणा प्रताप की विजय हुई थी। नेक्स्ट अपना राजवल्लभ, वापस आ गया राजवल्लभ। राजवल्लभ के लेखक कौन है? मंडन है। अब मंडन के बारे में तो आप जानते होंगे कौन थे ये। कुंभा के सब, सबसे खतरनाक क्या थे? शिल्पकार थे। कुंभा के सबसे खतरनाक शिल्पकार थे, जो सबसे क्या करते थे? शिल्प कार्य करते, शिल्पकारी करते थे। देखो ये जो मंडन जो शिल्पकारी करते थे, निर्माण पद्धति करते थे ना, ये बल्ब जला के करते थे। देखो वल्लभ को आपको पढ़ना है बल्ब, वल्लभ को किससे लिया अपन ने? बल्ब। तो बल्ब से ध्यान रखना, बल्ब जलाकर मंडन क्या करते हैं? निर्माण पद्धति का कार्य करते थे। बस आपको इतना ध्यान रखना, राजवल्लभ देखते आपको निकालना बल्ब, बल्ब जला के निर्माण पद्धति का काम कौन करता था? मंडन करता था। तो वल्लभ से निकालना अपन ने बल्ब, बल्ब जलाकर मंडन निर्माण पद्धति का क्या करता था? काम करता था। ये जो मंडन था ना, ये कुंभा का प्रधान था तथा कुंभा के दरबार में सर्वश्रेष्ठ कौन था? शिल्पकार था। ये एक मंडन खेता ब्राह्मण का क्या था? पुत्र था। मंडन ने कुंभा के काल में शिल्प शास्त्र पर राजवल्लभ नाम, नाम, राजवल्लभ नामक किताब लिखी थी। कोई क्या लिखी थी? राजवल्लभ नामक पुस्तक लिखी थी। इस पुस्तक के कुल कितने भाग है? चौदह भाग है, जिसमें राजप्रसाद, महलों, दुर्ग, राजप्रसाद किसको कहते हैं? महलों को कहते हैं। तो महलों, दुर्ग, मंदिर, वास्तुकला की निर्माण पद्धति का वर्णन था इन चौदह भागों के अंदर।
कुंभलगढ़ दुर्ग का शिल्पी भी कौन था? मंडन ही था। एक ये राजस्थान पुलिस के अंदर अभी 2018 के अंदर हुई, उसके अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है कि मंडन का भाई नाथा ने किसने कुंभाकालीन वास्तु मंजरी पुस्तक की रचना की? तो क्वेश्चन पूछा गया था वास्तु वास्तु मंजरी पुस्तक की रचना किसने करी? नाथा ने करी। ये नाथा कौन था? ये मंडन का भाई था, ये आपको ध्यान रखना है। तो आपने ध्यान रखना, राजवल्लभ को बल्ब बल्ब जला के कौन काम करता था? मंडन काम करता था। नेक्स्ट है अपना राजविलास। देखो राजविलास पढ़ने में लगता है राजा की लाश, तो राजा की राज का क्या करना चाहिए? मान होना चाहिए। राजा है तो उसकी राज का मान तो होना चाहिए। तो राजविलास से राजा की लाश का क्या होना चाहिए? मान होना चाहिए। तो राजा की लाश से हो जाएगा, राजा की लाश का क्या होना चाहिए? मान होना चाहिए। नेक्स्ट अपना राजविनोद। देखो राजविनोद के लेखक है सदाशिव भट्ट। ये सदाशिव भट्ट वही कौन था जिसने राज रत्नाकर की रचना करी थी। राजा राज किस पे रत्नों पे वही करेगा जो सदाशिव को मानता है। तो राजविनोद के लेखक कौन है? सदाशिव भट्ट। तो राजा का विनोद, राज विनोद पढ़ने में लगता है राजा का विरोध। अब राजा का विरोध करोगे तो आप सदा पछताओगे। अब राजा का विरोध कर लो, मामूली आदमी का विरोध तो कर ही नहीं रहो। तो राज विनोद को अपने लिखा राजा का विरोध। राजा का विरोध करोगे तो क्या करोगे? सदा पछताओगे। तो सदा से हो जाएगा सदाशिव भट्ट, इसके क्या है? लेखक है। नेक्स्ट अपना राजरूपक। अब देखो राजरूपक के लेखक है वीर भान रत्नु। अब राजा का रूप कैसा होना चाहिए? वीर जैसे होना चाहिए, डरपोक जैसा तो होना नहीं चाहिए। तो राजा का रूप कैसा होना चाहिए? वीर जैसा होना चाहिए। तो वीर से हो जाएगा वीर भानु रत्नु, इसके क्या है? लेखक है। अब अपन इनका रिवीजन करते हैं। देखो राज रत्नाकर, राज रत्नों पे कौन करेगा? जो सदाशिव को मानता है, सदाशिव भट्ट। राज प्रकाश, प्रकाश डालने की जरूरत कब होती है राजा पे? जब वो कैसा होता है? किशोर होता है। राजवल्लभ से निकाला बल्ब, बल्ब, बल्ब जला के काम कौन कौन करता है? मंडन करता था। राजा की लाश का क्या होना चाहिए? मान होना चाहिए। राजा का विरोध करोगे तो क्या करोगे? सदा पछताओगे, ठीक है। और राजरूपक से हो जाएगा राजा का रूप कैसा होना चाहिए? वीर जैसा होना चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में अपन इतना ही याद करते हैं। अभी नेक्स्ट पार्ट के अंदर इस, इस टॉपिक को क्या कर देंगे अपन कंप्लीट कर देंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना तथा इसी तरह की वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।